तो टाइटल आपने देख लिया, आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूँ एयरटेल के axis bank credit card के बारे में, किस तरीके से इस कार्ड को आप अप्लाई कर सकते हैं, कहाँ से अप्लाई करना सही रहेगा जिससे कि ये कार्ड अप्रूव होकर आपको मिल जाए, मुझे ये कार्ड कैसे मिला है, कितने दिन में अप्रूव होकर मेरे पास ये डिलीवर हुआ है, साथ ही इसकी अनपैकिंग भी आपके सामने ही करूंगा, क्या क्या इसके बेनिफिट्स हैं, क्या इसके चार्जेस हैं, सारी कुछ चीज़ इस वीडियो में कवर होंगी। वीडियो के साथ जस्ट बने रहो और लाइक करो। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सारी कुछ चीज़ें इस वीडियो में आपको बता देता हूँ। Let's go.
सबसे पहले इस कार्ड की आपको हिस्ट्री बता दूं। ये जो एयरटेल का axis bank credit card है, इसको पहले आप सिर्फ एयरटेल के ऐप से अप्लाई कर सकते थे, इसके अलावा आप कहीं से भी इसको नहीं पा सकते थे और कुछ ही यूजर को ये कार्ड मिलता था। जैसा कि मैं इस कार्ड को दो साल से अप्लाई करने की कोशिश कर रहा हूँ एयरटेल ऐप के थ्रू, और जब भी यहाँ से मैं इसे अप्लाई करने की कोशिश करता था तो सिर्फ यही एक मैसेज यहाँ पे शो कर जाता था और दो साल से बस यही मैसेज शो कर रहा था, इसके अलावा कुछ नहीं। बल्कि मेरा axis bank में अकाउंट भी था और credit card भी था, तो भी ये कार्ड मुझे दो साल में नहीं मिला। उसके बाद फाइनली ये जो कार्ड है सभी यूजर के लिए अवेलेबल हो गया और इसको आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से भी अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, और बाकी कैश करो के थ्रू भी आप इसे अप्लाई करके अप्रूव होके पा सकते हैं। यहाँ पे देखिए, ऑफिशियल वेबसाइट से अप्लाई करने का कोई मतलब नहीं है, कैश करो से आप अप्लाई करते हो तो यहाँ पे एक्स्ट्रा आपको रिवार्ड भी मिलता है, जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियोस में अपने बताया ही है। तो यहाँ से ही मैंने इसको अप्लाई किया था, देख सकते हैं आप एप्लीकेशन नंबर, और यहाँ पे सारी कुछ प्रोसेस मेरे हो गए थे, चाहे वो वीडियो के वाईसी हो या फिर हो एड्रेस वेरिफिकेशन। पर दो बार अप्लाई करने के बाद भी यहाँ पे आप देख सकते हैं ईमेल और एसएमएस में ये कार्ड मेरा रिजेक्ट हो गया, कारण कुछ एड्रेस वगैरह से रिलेटेड था। और उसके बाद काफी लकली मुझे ये जो कार्ड है प्री अप्रूव्ड मिल गया, क्योंकि इनके मैं अदर credit card भी यूज कर रहा हूँ और मेरा सेविंग अकाउंट भी है। तो चलिए आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से आ, मुझे ये कार्ड मिला है और कैसे मैंने इसे इंस्टेंटली पा लिया था। तो सबसे पहले यहाँ पे एक्सिस ऐप में जाना है आपको, यहाँ टॉप कॉर्नर पे यहाँ पे आपकी प्रोफाइल का आइकन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ नीचे अप्लाई नाउ का एक बटन मिलता है, इस पर क्लिक करना है। आप भी इसी तरीके से चेक कर सकते हैं अगर आपको कोई प्री अप्रूव्ड कार्ड या फिर लोन वगैरह जो भी ऑफर है मिलते हैं। उसके बाद ये थोड़ा सा लोड लेगा और ऊपर ही क्रेडिट कार्ड्स का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना है। अगेन ये थोड़ा सा लोड लेगा और ये देखिए यहाँ इस स्क्रीन पे आपको दिखाएगा कि कितने सारे आपके कार्ड आपको प्री अप्रूव्ड मिले हैं। आपको जस्ट यहाँ नीचे गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है और यहाँ पूरी एक लिस्ट ओपन हो जाएगी कि जो भी कार्ड आपको चाहिए प्री अप्रूव्ड वाले सेक्शन में उसको आप चूज करके यहाँ से डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी डॉक्यूमेंट कुछ भी देने की जरूरत नहीं है। आपके लास्ट credit card की यूजेज या फिर अकाउंट को किस तरीके से आप मेंटेन करते हो उसके हिसाब से कुछ महीनों बाद आपको प्री अप्रूव्ड ऑफर मिल जाता है। तो आपके केस में यहाँ पे डिफरेंट कार्ड होंगे, मेरे केस में कुछ ये सारे कार्ड हैं। और यहाँ देखिए नीचे है Airtel Axis bank credit card finally. इसके अलावा सैमसंग के कार्ड वगैरह हैं।
तो चलिए इसे करते हैं सेलेक्ट और इसे करते हैं अप्लाई। जैसे आप क्लिक करते हो यहाँ पे ज्वाइनिंग फीस वगैरह क्या क्या बेनिफिट है, वेलकम बेनिफिट में आपको 500 का अमेजोन वाउचर मिल जाएगा। इसके अलावा इसमें अप टू 25% का एयरटेल के ऐप के थ्रू अगर आप डीटीएच ब्रॉडबैंड कुछ भी रिचार्ज करते हो तो 25% का कैशबैक मिलेगा। पर इसमें कैपिंग है up to two fifty rupees per month ही आप यहाँ पे कैशबैक पा सकते हैं। इसके अलावा 10% तक का कैशबैक अगर एयरटेल ऐप से आप कैश, इलेक्ट्रिसिटी, ईटीसी जो भी बिल पेमेंट करते हो उस पर मिलेगा। इसमें भी ढाई सौ रुपए का सेम कैपिंग किया गया है पर मंथ के लिए। इसके अलावा 10% का कैशबैक आपको स्विगी, जोमेटो, बिग बास्केट वगैरह पे मिल जाएगा और इसकी कैपिंग थोड़ी सी ज्यादा है, पाँच सौ रुपए पर मंथ आप बचा सकते हैं। बाकी अदर स्पेंड पे 1% कैशबैक, बाकी वही एयरपोर्ट लॉन्च एक्सेस और 1% fuel surcharge waive off. Joining fees की बात करें तो 500, annual fees 500 plus GST। चलिए इसको करते हैं क्लिक गेट नाउ पे और कर लेते हैं अप्लाई। तो जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपका एड्रेस शो कर जाएगा जो आपके अकाउंट में यहाँ पे लिंक है। तो इस एड्रेस पे अगर आपको फिजिकल कार्ड चाहिए तो यहाँ पे यस क्लिक करो या फिर नो पे क्लिक करके आप एड्रेस को सेट करो जो भी एड्रेस पे आपको कार्ड चाहिए। उसके बाद कंफर्म करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हो नेक्स्ट पेज पे आओगे। अब यहाँ पे सारी डिटेल आपको कंफर्म करने के लिए बताएगी जो भी आपने डाली है अभी तक, आपका मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस और एरिया पिन कोड वगैरह। उसके बाद नीचे सबमिट बटन है, इस पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट ये थोड़ा सा लोडिंग लेगा, अगेन टाइम लेगा और नेक्स्ट पेज पे हम जब पहुंचेंगे तो यहाँ पे रिव्यू एप्लीकेशन डिटेल, तो सारी कुछ डिटेल आपकी एड्रेस वगैरह जहाँ पे आपको ये डिलीवर होगा वो सारी चीजें यहाँ पे आ जाएंगी। चीजों को चेक करके आपको नीचे कंफर्म बटन मिलेगा, उस पर क्लिक करना है। नेक्स्ट टर्म एंड कंडीशन यहाँ पे आपको एग्री कर देना है। उसके बाद एक ओटीपी आपके नंबर पे आएगा, इस ओटीपी को आपको यहाँ पे डाल देना है और अवेल नाउ पे क्लिक कर देना है। बस इतना ही था सारा कुछ स्टेप। अगेन यहाँ पे एप्लीकेशन प्रोसेसिंग शो करेगा और कॉन्ग्रेचुलेसन, यहाँ पे आपका कार्ड आपको मिल चुका है। ये देखिए यहाँ पे शो कर रहा है। कुछ दिन बाद आपका फिजिकल कार्ड आपके पास डिस्पैच कर दिया जाएगा। और मेरी जो लिमिट मिली है वो करंट जो मेरी लिमिट है बाकी कार्ड्स की उतनी मिली है, एक लाख बत्तीस हजार। इसके बाद आगे का प्रोसेस क्या होगा, यहाँ से आप लॉग आउट करके जब फिर लॉग इन करोगे और credit card के सेक्शन में जाओगे तो यहाँ पे जो भी कार्ड आपके हैं वो शो करेंगे और नीचे नया वाला जो कार्ड है कुछ इस तरीके से शो करेगा। यहाँ से आप कार्ड को एक्टिवेट भी कर सकते हो। तो जैसे ही आप क्लिक करते हो यहाँ पे देखिए आपका कार्ड सिंगल क्लिक में ही एक्टिवेट हो जाएगा और ये यूज करने के लिए रेडी है। बाकी सेटिंग आगे हम करेंगे। नीचे है अनबॉक्स कार्ड का ऑप्शन, जैसे इस पे क्लिक करते हो कुछ इस पेज पे आप आओगे और यहाँ पे अभी स्टेटस नॉट अवेलेबल दिखा रहा है क्योंकि जस्ट अभी हमने इसे अप्लाई किया है। यहाँ पे आपको सारी कुछ ट्रैकिंग डिटेल मिलेगी, आपका कार्ड डिस्पैच हुआ है, कब डिलीवर हुआ है, वो सारी चीजें फ्यूचर में दिखेंगी। वापस चलते हैं तो यहाँ पे देखिए वीप डिजिटल कार्ड का भी ऑप्शन मिलता है। इस पे जैसे आप क्लिक करोगे आपको अपना एम पिन डालना है और उसके बाद आपको आपका डिजिटल कार्ड यहाँ पे शो हो जाएगा, जिसको आप यूज करके कार्ड को अभी से ही इंस्टेंटली यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं लास्ट मंथ का जो कैशबैक इस कार्ड के थ्रू मैंने पाया है वो है एक सौ रुपए। तो कार्ड बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, कैशबैक तो अमेजिंग इसमें मिलती है। तो ये तो था प्री अप्रूव्ड वाला सारा कुछ प्रोसीजर जो कि मुझे मिला था। पर अगर आपको प्री अप्रूव्ड नहीं मिला है ये कार्ड तो आपको कैसे अप्लाई करना है, तो axis bank के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। इसके बारे में सारी कुछ चीज़ें रीड कर सकते हैं। पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि axis bank के ऑफिशियल ऐप से अप्लाई करने की कोई जरूरत नहीं है। अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया है कैश करो का। कैश करो से अप्लाई करने पे क्या बेनिफिट है मैंने पिछली वीडियोस में बताया है। कार्ड के साथ जो बेनिफिट मिल रहा है वो तो मिलेगा ही, साथ ही आपको यहाँ पे गिफ्ट कार्ड या फिर रिवार्ड वाउचर भी मिलता है जिसको आप यूज कर सकते हो, ठीक ठाक अमाउंट में मिलता है। तो मेरे दिए हुए लिंक पे जैसे आप क्लिक करोगे, यहाँ पे अगर आपके पास कैश करो का ऐप है तो सीधे आप अपने कैश करो के ऐप में यहाँ पे रिडायरेक्ट हो जाओगे इस पेज पे। अब यहाँ से बाकी सारे प्रोसीजर वही हैं जो कि मैंने अपने Flipkart Axis bank credit card के दिखाए थे।
अब यहाँ पे पूछ रहा है आप axis bank के कोई सर्विस ऑलरेडी यूज करते हैं, इसके कस्टमर है, अगर हैं तो येस कर लें, अगर नहीं है तो नो करें। मैं नो करके आगे बढ़ता हूँ। अब यहाँ पे इस पेज पे आपसे कुछ डिटेल मांगेगा, आपका मोबाइल नंबर जो कि आपके पैन कार्ड और आधार से लिंक्ड है। उसके बाद आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है, एरिया पिन कोड डालना है जहाँ पे करेंटली आप रह रहे हो, आपका नेट एनुअल इनकम डालना है। उसके बाद नीचे एक कैप्चा है, उसको एग्जैक्ट वैसा ही फिल करके नेक्स्ट पे क्लिक करना है। मेक श्योर कि सारे डिटेल बिल्कुल सही एक्यूरेट डालें। नेक्स्ट करते ही यहाँ पे आपके लिए कई सारे ऑफर, कई सारे कार्ड शो हो जाएंगे, उनकी लिस्ट, जिनमें से यहाँ पे एयरटेल कार्ड है, इसको सेलेक्ट करना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब आपके नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे डालना है। अगर ओटीपी नहीं आती है तो रिसेंड ओटीपी पे क्लिक करके आप ओटीपी जनरेट कर सकते हैं। उसको यहाँ पे डालो, टर्म एंड कंडीशन पे टिक करो और यहाँ से एग्री कर लो। और यहाँ पे मेरा रेफरल कोड जो कि कैश करो के थ्रू है, नीचे सबमिट पे क्लिक कर देना है। अब आओगे आप नेक्स्ट पेज पे, यहाँ पे बाकी सारे डिटेल आपसे मांगेगा, जिनमें से आपका नाम, date of birth, title, gender, card पे आपको क्या नाम चाहिए, mother name, father name, marital status, ये सारे डिटेल जैसे कि बाकी कार्ड्स में आप डालते हो वो सारी चीजें आपको डाल देनी है बिल्कुल सही, जो कि आपके डॉक्यूमेंट पे है। उसके बाद यहाँ पे एड्रेस सेक्शन में आपको रेसिडेंटल एड्रेस डालना है और ऑफिस एड्रेस दोनों डालना है, तो ही आप आगे बढ़ेंगे, वरना एरर दिखाएगा। तो सारा कुछ यहाँ पे मैं डाल देता हूँ। अब यहाँ पे पूछ रहा है आपका फिजिकल कार्ड आप अपने किस एड्रेस पे चाहते हो, आपने रेसिडेंटल या फिर ऑफिस, तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ रेसिडेंस। आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लेना। अपनी वर्किंग ईमेल आईडी डालनी है या फिर जो भी ईमेल आईडी आपके पास है वो डाल सकते हैं और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब आप करते क्या है, सेल्फ एम्प्लॉयड है या फिर सैलरीड है, यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। मैं सेल्फ एम्प्लॉयड सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे ही आप सेलेक्ट करोगे यहाँ पे एनुअल इनकम आपने जो पहले डाला था वो दिख जाएगा। इसके बाद आपको source of fund, nature of business में जिस रिलेटेड आपका काम है वहां पे ये लिस्ट में आप सेलेक्ट कर सकते हैं। कंपनी नेम भी आपको डाल देना है। इसके बाद ओनरशिप टाइप में आपको जो ऑप्शन आपके लिए सूट करता है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। कितने साल से आप इस कंपनी में काम कर रहे हैं या फिर इस बिजनेस को चला रहे हैं वो यहाँ पे नंबर में डाल देना है और सबमिट पे क्लिक कर देना है। ना अभी काफ़ी अच्छा खासा टाइम यहाँ पे लगने वाला है, आपको वेट करना है क्योंकि यहाँ पे आपके सारे डिटेल चेक हो रहे हैं, चाहे वो आपका क्रेडिट स्कोर हो, सिविल स्कोर हो, अगर आपके पास अकाउंट है तो वो सारी डिटेल्स और डॉक्यूमेंट्स, तो वेट करना है।
उसके बाद आप नेक्स्ट पेज पे पहुंचोगे जहां पे या तो आपको ये कार्ड का एक एप्लीकेशन नंबर दे के आपको बताया जाएगा कि ये लोग आपको कांटेक्ट करेंगे axis bank की तरफ से आपकी केवाईसी करने के लिए, या फिर वीडियो केवाईसी स्टार्ट करने का इंस्टेंटली यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा। आपके मोबाइल नंबर पे एक लिंक भी भेज दिया जाएगा, तो आप मोबाइल से करना, क्योंकि यहाँ पे पैन कार्ड का ये लोग रियर कैमरा से भी फोटो मांगते हैं। कंप्यूटर से करोगे तो यहाँ पे वेब कैम से दिक्कत होगी। तो जैसे आप क्लिक करते हो यहाँ पे वेरिफिकेशन का एक पेज ओपन होगा। यहाँ पे जो डिटेल आपके पैन कार्ड, मोबाइल नंबर, ये सारी चीजें शो कर जाएंगी। अभी आपको अपना आधार नंबर नीचे डालना है। उसके बाद यहाँ पे इस टर्म एंड कंडीशन पे टिक करना है और प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। आधार कंसेंट मांगेगा, उसको एग्री कर देना है। देख सकते हैं एरर आ गया है, वो इसलिए क्योंकि मेरे पास ये कार्ड ऑलरेडी है इसी सारे डॉक्यूमेंट के ऊपर, तो मुझे दोबारा से यहाँ पे वीडियो केवाईसी नहीं करने दिया जा रहा है। आपके केस में जैसे आप क्लिक करोगे आपके नंबर पे ओटीपी आएगा, उसको वेरीफाई करना है। आगे आप प्रोसीड हो जाओगे वीडियो केवाईसी के लिए। वहां से आपके सारे लोकेशन, जीपीएस, कैमरा परमिशन को आपको ऑन कर देना है, लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है और थोड़ी ही देर में एक एजेंट आपसे कनेक्ट होकर आपके सारी वीडियो केवाईसी करेगा। जैसे आप ये सारी चीजें करते हो तो एजेंट आपको बता देगा कि आपका वीडियो केवाईसी कंप्लीट हो गया। उसके बाद आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का पेज दिखने लगेगा और एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर भी आप स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, जिससे कि आप चेक कर सकें स्टेटस। उसके बाद अगर आपका कार्ड अप्रूव हो जाता है, जो कि अभी सेल के टाइम पे बिल्कुल से हो जाएगा, काफी चांसेस हैं, यहाँ पे आपको दिख जाएगा स्टेटस में कि आपका कार्ड अभी किस स्टेटस पे है, डिस्पैच हो गया है या फिर इन ट्रांजिट है या फिर आउट फॉर डिलीवरी है। तो अगर आपका कार्ड अप्रूव होता है तो कुछ इस तरीके से तीन से चार दिन के अंदर ही आपका कार्ड आपके एड्रेस पे डिलीवर हो जाएगा। कुछ इस तरीके से पैक होके मिलता है। तो अंदर हमें वेलकम किट मिलती है, वेलकम कार्ड जो भी है, यहाँ पे सारी डिटेल और नीचे यहाँ पे लगा हमारा कार्ड। बाकी जो भी इसके बेनिफिट्स हैं, पच्चीस परसेंट तक का कैशबैक, ये सारी चीजें यहाँ पे दी हुई हैं, आप बिल्कुल से रीड कर सकते हैं। चलिए कार्ड को रिमूव करते हैं। तो ये है कुछ हमारा कार्ड, दिखने में काफी कूल लगता है axis bank के बाकी कार्ड की तरह। पूरा ही ब्लैक कलर का कार्ड है और मैट फिनिश के साथ है। कार्ड के सारे नंबर डिटेल आजकल जैसे लेटेस्ट कार्ड में होता है पीछे की तरफ है। तो ये थी सारी कुछ कहानी, सारे कुछ स्टेप, मुझे ये कार्ड कैसे फाइनली दो साल ट्राई करने के बाद मिला है। अगर आपके पास ये कार्ड है ऑलरेडी तो नीचे कमेंट में बताओ, कोई भी क्वेश्चन है, कुछ भी पूछना है पूछो, नीचे कमेंट सेक्शन बिल्कुल फ्री है। वीडियो पसंद आया, हेल्पफुल लगा तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, see you again, bye bye.